तो अगर आप एक सीरियस रैंक पुशर हो तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखो, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है आपके लिए बहुत यूज़फुल। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सैम और मैं आ गया हूँ और एक नए pubg mobile के वीडियो के साथ। तो दोस्तों, बहुत बंदों का सपना होता है कि वो एक बार तो Conqueror बन ही ले, तो आप सही जगह आए हो। अगर आपका सपना है आपको Conqueror बनना है तो आपको ज़रूर Conqueror मिलेगा। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखो, मैं आप मेरी जैसा Conqueror बन सकते हो, आप ये देख सकते हो। तो दोस्तों, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाना। तो ना टाइम लेते हुए अपनी वीडियो की तरफ जाते हैं। So let's the video begin. Title और थंबनेल देख के आपको पता ही चल गया होगा, मैं आज आपको बताने वाला हूँ दोस्तों easy way to get conqueror in pubg mobile. तो दोस्तों सही सुना है आपने, मैं आपको बताऊंगा कि मेरी स्ट्रेटेजीज में कैसे Conqueror बना Season 14 में solo fpp Asia में। तो दोस्तों आप इजी वे में मेरे जैसे बन सकते हो Conqueror. तो मैं आपको क्यों कहूँगा कि solo fpp में करो, क्योंकि दोस्तों solo fpp में सब रैंक पुश करते हैं और आपको आसानी से आपको Conqueror मिल जाएगा। आप अपना टाइम डिवोट कर सकते हो और आराम से दिन के 5 या 6 मैचेस खेलकर भी आपको Conqueror मिल जाएगा मेरी तरह। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखो, मैं आपको आगे कुछ टिप्स बताऊंगा या फिर मेरी स्ट्रेटजीज बताऊंगा कि मैं कैसे बना। तो दोस्तों सबसे पहले how much matches to play daily. तो दोस्तों आपको दिन के कितने मैचेस खेलने हैं, तो दोस्तों आप दिन के आपके हिसाब से कितने भी मैचेस खेल सकते हो, पर मैं खुद बना तो मैं आपको बताऊंगा कि मैं कितने मैचेस खेलता था। तो दोस्तों मैं दिन के 5 या 6 ही मैचेस खेलता था, मैं ज़्यादा मैचेस नहीं खेलता था, मैं थोड़ा-थोड़ा ही खेलता था। और दोस्तों आपको भी आपके हिसाब से आपको जितना प्लस हो उतने ही मैचेस खेलो, आप उसका कोई फ़ायदा नहीं दोस्तों। अगर आप दिन के 10 मैच खेलो और सा-, 11वें मैच में आपका माइनस हो जाए तो दोस्तों आपको दिन के 5 या 6 मैचेस खेला तो वो भी इतने इनफ होते हैं Conqueror बनने में। मैं भी दिन के 5 या 6 मैचेस खेल के ही Conqueror बना। और लास्ट में मैं आपको प्रूफ भी बताऊंगा कि ये सब मैं बता रहा हूँ ये सच में मैंने किया या नहीं, तो लास्ट तक वीडियो को पूरा देखें। तो फिर दोस्तों सेकेंड पॉइंट पे हम आते हैं। तो second point, how much plus point should we do on a daily basis. तो दोस्तों आपको दिन का एक टारगेट सेट कर लेना है कि आपको कितने डेली प्लस करना है। अगर आप कंफ्यूज हो, आपको पता नहीं, तो कोई बात नहीं दोस्तों, मैं अपने खुद के बताऊंगा कि मैं कैसे दिन का डेली प्लस करता था। तो दोस्तों मैं दिन का daily plus according to tier करता था। मैंने गोल्ड 5 से स्टार्ट किया था, तो फिर मैं गोल्ड में कितना करता था, प्लेटिनम में कितना करता था प्लस, या डायमंड में कितना करता था, या फिर क्राउन या एस, मैं आपको सब बताऊंगा। तो फिर अभी मैं गोल्ड से शुरुआत करूंगा। तो दोस्तों मैं जब गोल्ड टायर से मैंने शुरुआत की थी गोल्ड 5 से, तो फिर मैं दिन के 150 प्लस करता था। और गोल्ड टायर में ईजिली दोस्तों 200 या ढाई सौ भी प्लस हो ही जाता है आराम से, पर मैं डेढ़ सौ प्लस करता था। तो फिर उसके बाद मैं प्लेटिनम पे आया, तो फिर दोस्तों मैं प्लेटिनम में वन ट्वेंटी प्लस करता था। तो फिर उसके बाद मैं मैं डायमंड में आ गया दोस्तों। फिर मैं डायमंड में दोस्तों हंड्रेड ही प्लस करता था दिन का। फिर उसके बाद क्राउन, तो क्राउन में मैं दोस्तों 50 ही प्लस करता था, क्योंकि क्राउन सबसे हार्ड टायर होती है Conqueror रैंक पुश की दोस्तों। तो मैं वहाँ सेफ खेलता था, क्योंकि स्टार्टिंग में मर गए तो आपका माइनस हो सकता है। तो फिर क्राउन के बाद फिर एस में आ गया दोस्तों, फिर एस के बाद मुझे Conqueror मिल गया। तो दोस्तों आप ट्राई करो कि फर्स्ट वीक में ही Conqueror लेने का, क्योंकि आपको एस में ही Conqueror मिल जाएगा बड़े आसानी से। तो आपको ऐसे एक टारगेट सेट कर लेना है दोस्तों, तो फिर आप ये टारगेट सेट करोगे तो आपको ईजी जाएगा Conqueror रैंक पुश। तो नेक्स्ट है दोस्तों, what is the best time to play for less cheaters in lobby. तो दोस्तों आपको मैं एक बता दूं, solo fpp सिर्फ लोग फ्रेम के लिए ही खेलते हैं, आपको वहाँ सब रैंक पुश वाले ही बंदे मिलेंगे, आपको ऐसे टाइम पास करने वाले कोई बंदे नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों उसके अंदर बहुत सारे हैकर्स, टीम अप और ईएसपी यूज़र्स हो गए हैं, तो उस कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। मैं बना Conqueror, आप भी बनोगे। मेरे टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करो, बहुत सारे वीडियो मैंने अपलोड किए हुए हैं। तो फिर मैं अभी आपको बताऊंगा कि बेस्ट टाइम कौन सा है रैंक पुश करने का। तो दोस्तों बेस्ट टाइम है दोस्तों सुबह खेलने का दोस्तों, सिक्स ए एम से लेके इलेवन ए एम तक आप खेल सकते हो, जब उस टाइम सब सोए हुए रहते हैं, क्योंकि हैकर्स को पता है हम कब भी प्लस ले सकते हैं। तो फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, when to use tier rating protection cards. तो दोस्तों टायर रेटिंग प्रोटेक्शन कार्ड्स बहुत ही यूज़फुल होते हैं दोस्तों Conqueror रैंक पुश में। अगर आपके पास टायर रेटिंग प्रोटेक्शन कार्ड्स है तो उसे इस सीज़न यूज़ मत करो। अगर आपने यूज़ कर भी लिए है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैंने एक वीडियो बनाई है, आप वहाँ से six tier protection rating card आप कलेक्ट कर सकते हो। इस वीडियो को आप देख सकते हो, मैं आई बटन पे उस वीडियो को डाल दूंगा और आपको वहाँ पता भी चलेगा कि आपको कब यूज़ करना है, तो उस वीडियो को आप देख सकते हो। अभी मैं इधर बताने बैठ गया तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो मेरे वीडियोज़ में, या फिर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख लो। सो, दोस्तों मैंने अपने खुद की स्ट्रेटेजी और टिप्स और ट्रिक्स फॉलो किए और मुझे Season 14 का Conqueror टाइटल मिला। जो भी आपको मैं स्टार्टिंग से लेके अभी तक बता रहा हूँ, मैंने खुद उसे फॉलो किया और आपको भी वो फॉलो करना है, आपको बड़े आसानी से Conqueror मिल जाएगा। तो मैं आपको प्रूफ के लिए कोई बताऊँगा कि देखो दोस्तों, मैंने जो भी आपको बताया वो मैंने खुद फॉलो किया है और मुझे Conqueror मिला। और बहुत सारी वीडियोज़ मैंने अपलोड किए हुए दोस्तों, उन्हें भी ज़रूर देखें क्योंकि वो वीडियोज़ आपको बहुत मदद करेंगे Conqueror रैंक पुश में। तो दोस्तों आप देख सकते हो सीजन्स में मेरा रैंक है 345 और देख सकते हो टोटल रैंकिंग 345 और सर्वाइवल में सिक्सटीन्थ रैंकिंग है। Solo fpp Asia में मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया और मैं पहले बार में ही Conqueror बन गया। तो फिर दोस्तों आप ये देख सकते हो, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि कौन से कौन से डेज में मैं, मतलब कौन से दिन में मैं कितने तारीख को मैं कितनी लीग मैंने प्लस की थी। तो देखो दोस्तों Season 14 स्टार्ट हुआ था फोर्टीन जुलाई को और ट्वेंटी जुलाई ट्वेंटी जुलाई को मुझे डायमंड में मैं आ गया था। मेरे वही दिन के कितने प्लस करे वो वैसे करके।
फिर उसके बाद मैं 25 को पाँच दिन में ही देखो दोस्तों क्राउन में आ गया, क्योंकि मैं डायमंड में 100 प्लस करता था। फिर उसके बाद मैंने क्राउन में 50 प्लस करने लग गया, तो इसलिए फिर मेरे को 10 दिन लगे। और दोस्तों आप देख सकते हो तो आप मुझे फोर में फोर अगस्त को एस में आ गया, फिर सिक्स अगस्त को मुझे Conqueror टाइटल मिल गया दोस्तों। तो फिर दोस्तों आपको भी ऐसे ही मेरी जैसे स्ट्रेटजी फॉलो करनी है। अगर मेरी जैसी स्ट्रेटजी फॉलो करोगे, मेरे वीडियोस को देखोगे तो ज़रूर Conqueror बन ही जाओगे। तो मैं अभी कुछ मेरे स्टैट्स भी दिखाऊंगा दोस्तों। तो देखो दोस्तों आप देख सकते हो मैं बहुत कम मैचेस में Conqueror बन गया था। तो ये 163 दोस्तों मेरे Conqueror मैचेस खेलने के बाद का है, उसके अंदर सिक्स मैचेस कम कर दो और डिवाइडेड बाय 22 डेज़ कर दो दोस्तों। मैं 22 दिन में Conqueror बना, तो डेली पाँच छः या सात मैचेस निकलते हैं दोस्तों, तो फिर मैं उतना ही खेलता था। तो आपको भी ऐसे ही करना है दोस्तों, भले आपका केडी कितना भी कम हो दोस्तों, क्योंकि इस बार आपको सिर्फ Conqueror लेना है। अगर आप Conqueror बने ही नहीं हो तो आप केडी का तो बिल्कुल सोचो ही मत दोस्तों। इस बार Conqueror ले लो मेरे टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करके, अगली बार आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको कैसे Conqueror लेना है। तो अगली बार आप बहुत ज़्यादा केडी के साथ भी Conqueror बन सकते हो। तो दोस्तों हमेशा एक बात याद रखो, जो चोर होता है ना दोस्तों, वो हमेशा भागने के बारे में सोचता है, क्योंकि उसे पता होता है कि मैं चोरी तो आराम से कर ही लूँगा। तो वैसे ही दोस्तों Conqueror में Conqueror बनना होता है ईजी, पर सर्वाइव करना होता है बहुत मुश्किल। तो उसका भी अपने पास सोल्यूशन है। आप मेरे इस वीडियोज़ देखो, मैं सर्वाइवल में टॉप टेन था एशिया में, तो मैं आपको सब बता सकता हूँ कि आपको सर्वाइव कैसे करे। तो वीडियोस को मेरे देखो, मेरे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करो, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, till then see you, bye bye.